हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग देखेंगे कि सबसे अच्छे पांच कौन से पेनी स्टॉक स्टॉक्स हैं जो कि मतलब आपके लिए सबसे अच्छे रहेंगे। और ये penny stocks मैंने ऐसा लिया है जो कि फंडामेंटली स्ट्रांग हैं और ऐसे नहीं कि मतलब आ, जैसे दूसरी कंपनीज़ हैं जिसमें सर्किट लगते रहते हैं, जो कि अपर सर्किट है, लोअर सर्किट है, तो इन इन सारे कंपनीज़ में भी अपर सर्किट लगेंगे जो कि मैं बताने वाला हूँ, इनमें भी लगेंगे, लेकिन अभी नहीं लग रहा है तो इसका मतलब आप बाई कर सकते हैं। उसके बाद ये अपर सर्किट और लोअर सर्किट मारना स्टार्ट करेंगे। इसमें क्या है कि ज़्यादातर ये कंपनीज बहुत अच्छी हैं और अपर सर्किट में ही रहती हैं, तो इनमें से एक दो ऐसी कंपनीज बताऊंगा जो कि मतलब अपर सर्किट में जाएंगी, लेकिन और भी सारी कंपनीज रहेंगी, तीन या चार कंपनीज जो कि मतलब बहुत अच्छा स्मूथली बढ़ेगी और वो फंडामेंटल तरीके से बढ़ेगी, ना उसमें कोई ऑपरेटर होगा और ना ही उस कंपनी को ऑपरेट किया जाएगा गलत तरीके से। तो मैं आपको यहाँ से लेता हूँ, पहली कंपनी है यहाँ पे थ्री पी लैंड। देखिए यहाँ पे मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ, देखिए थ्री पी लैंड होल्डिंग्स है यहाँ पे। तो देखिए अभी इसका प्राइस चल रहा है छः रुपये पे इसका प्राइस चल रहा है। देखिए यहाँ से आप देख सकते हैं सिक्स रुपीज़ पे इसका प्राइस चल रहा है, करेंट प्राइस है सिक्स रुपीज़। मार्केट कैप ग्यारह हज़ार कर, ग्यारह करोड़ का है सिर्फ। और उसके बाद आर ओ सी इसका return on capital employed four percent का है, R O E zero point four four percent का। उसके बाद फिफ्टी टू वीक हाई और लो आप देख सकते हैं, एट पॉइंट सेवेंटी का इसका हाई है और टू पॉइंट एटी एट का इसका आ, ये हाई, ये लो बना है। उसके बाद देखिए ऊपर आते हैं तो इसका चार्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये तो वन ईयर का है, मैं, मैं आपको मैक्सिमम चार्ट दिखा देता हूँ। देखिए ये कंपनी कहाँ पे आके रुकी हुई है। आप लोग एकदम, आप लोग को एकदम साफ साफ दिख रहा होगा कि ये कंपनी अपने सपोर्ट पे ये ट्रेड कर रही है। देखिए ये सपोर्ट पे एकदम ही ट्रेड कर रही है, दस रुपये से भी नीचे। अभी यहाँ से प्रीवियस टाइम पे क्या हुआ था कि ये कंपनी इसी लेवल पे थी, इसी लेवल पे थी, लेकिन एक ही बार में ऐसा सर्किट पकड़ा इसने कि एक ही बार में देखिए ये कंपनी कहाँ तक जाके रुकी थी, ये सिक्सटी सेवेंटी के आसपास में जाके ये कंपनी रुकी थी। तो अगर छः रुपये का शेयर अगर साठ रुपये भी हो जाता है तो आपको हज़ार परसेंट का प्रॉफिट हो सकता है। तो ये कंपनी बहुत अच्छी है, मैंने इसका देखा है। अभी के लिए सिर्फ ये कंपनी थोड़ा ये ख़राब हुआ था थोड़ा प्रीवियस टाइम में, और उसके बाद इस कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस करना स्टार्ट किया और ये कंपनी अभी डेट फ्री हो चुकी है। उसने अपना डेट को ये रिड्यूस करना स्टार्ट कर दिया था और करते करते ये कंपनी अभी डेट फ्री होने के कगार पे है, डेट फ्री होने ही वाली है। इसका आप लोग देख सकते हैं यहाँ से सेल्स आप लोग देख लीजिए। तो देखिए सेल्स इसका बढ़ते जा रहा है zero point seven, zero point nine, zero point eighty और अभी ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट करोड़ के आसपास में इसका सेल्स आया हुआ है। तो सिर्फ सेल्स से तो नहीं होता है कि कंपनी अच्छी है या ख़राब है, लेकिन मैंने इसमें देखा हुआ है, सारा कुछ देखा हुआ है। सेल्स बढ़ रहा है, इसका प्रॉफिट बढ़ रहा है। उसके बाद सबसे अच्छी बात है, सबसे अच्छी चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पे। देखिए कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ, देखिए इसका ग्रोथ कैसे बढ़ रहा है। टेन ईयर्स में seven point four five percent का, फाइव ईयर में फिफ्टीन परसेंट का, और टीटीएम देखिए टीटीएम में फोर्टी सेवन हंड्रेड परसेंट का, ठीक है। ये कम से कम एक साल में सिक्स मंथ में इसने बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिटर्न दे दिया है। थ्री इयर्स में भले ही इसने ये नेगेटिव रिटर्न दिया है, लेकिन जब से जब से ये कंपनी आई है मार्केट में तब से इसने बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न दे दिया है। तो देखिए अभी मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे वन मंथ का आपको देखिए थ्री थ्री मंथ का आपको रिटर्न दिखा दूँ तो देखिए जब से आ, सिक्स मंथ का दिखाता हूँ। देखिए जनवरी जनवरी से लेके जनवरी में ये कंपनी नीचे थी, फिर उसके बाद फरवरी में फरवरी में देखिए ये ऊपर थी, फिर से नीचे आई और फिर से ऊपर गई, फिर से नीचे, और साइक्लिक तरीके से साइक्लिक तरीके से ये बढ़ रही है कंपनी और उसी साइकिल में ये बढ़ रही है और और ऊपर जाने के कगार पे आया हुआ है, आई हुई है ये कंपनी। तो यहाँ से अगर आप लोग बाई कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा खासा आपको यहाँ से प्रॉफिट बन सकता है। तो ये हुई हमारी पहली company three P lands holding. दूसरी कंपनी हम लोग देखते हैं कि कौन सी है, तो उसमें से सबसे अच्छी कंपनी मैं आपको बताता हूँ जिंदल लीज फाइनेंस। देखिए यहाँ पे है जिंदल, देखिए लीज फाइनेंस आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसका करंट प्राइस देखिए थर्टीन रुपीज़ पे चल रहा है। मैंने आपको बोला था कि ये सारी penny stocks हैं, penny stocks हैं और ये ट्वेंटी रुपीज़ से कम के मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए penny stocks तो जनरली दस रुपये तक होते हैं, लेकिन मैंने ट्वेंटी रुपीज़ तक इसको बढ़ा लिया है। तो ट्वेंटी रुपीज़ से नीचे के जितने भी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग अच्छे स्टॉक हैं और वो पेनी स्टॉक के कैटेगरी में आते हैं, उनको मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये देखिए यहाँ से थर्टीन रुपीज़ पे है, आप लोग फिफ्टी टू वीक हाई और फिफ्टी टू वीक लो देख सकते हैं यहाँ से। और उसके बाद ये स्टॉक का पी देख सकते हैं, प्राइस बाय अर्निंग फोर परसेंट का है और फोर रुपीज़ का है और यहाँ पे बुक वैल्यू इसका ट्वेंटी थ्री का है। और इसका चार्ट हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए अभी ये वन ईयर का चार्ट है, उसके बाद मैक्सिमम चार्ट आप लोग देख लीजिए कि ये कंपनी बहुत ही नीचे आके खड़ी है। ये कंपनी अपने देखिए ये सपोर्ट लेवल पे आके खड़ी है, यहाँ से अगर ये यहाँ भी जाती है ट्वेंटी या ट्वेंटी वन रुपीज़ पे भी जाती है तो आप लोग इसको सेल करके निकल सकते हैं। तो ऐसे ऐसे कंपनीज में ये देखिए इसका यहाँ पे वर्चुअली डेट फ्री आप लोग देख सकते हैं, company is virtually debt free है, स्टॉक ट्रेडिंग है फिफ्टी जीरो पॉइंट फाइव है, five six times its book value, तो बहुत ही अच्छा है ये चीज़। हालांकि इसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो कि फंडामेंटल इसको फंडामेंटल तरीके से इसको क्वालिफाई नहीं करते हैं, लेकिन ये कंपनी ये कंपनी अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखते हैं तो बहुत ही अच्छा खासा प्रदर्शन कर सकती है। हम लोग देखिए प्रोबेबिलिटी पे काम करते हैं और अगर प्रोबेबिलिटी हम लोग को लगता है कि ये कंपनी जा सकती है तो हम लोग इसको बाई कर लेते हैं। तो आगे चलते हैं, आगे तीसरी कंपनी पे चलते हैं। तो ये हो गया ओसवाल ग्रीन टेक। देखिए यहाँ से मैं आपको बताता हूँ ओसवाल, देखिए ग्रीन टेक सबसे ऊपर ही आ गया। तो इसका प्राइस देखिए, इसका प्राइस करंट प्राइस बारह रुपये पे चल रहा है और इसका स्टॉक पी आप लोग प्राइस बाय अर्निंग देख सकते हैं यहाँ से। स्टॉक पी थ्री पर थ्री रुपीज़ का है, थ्री पॉइंट सिक्स फोर का है। उसके बाद बुक वैल्यू नाइन्टी टू का है, आर ओ सी थ्री का और आर ओ ई टू परसेंट का है। बाय फिफ्टी टू वीक हाई और लो इसका सिक्सटीन रुपये पे है और ये अभी ये सिक्स रुपीज़ पे इसका लो बना है। तो मैं आपको यहाँ से एक मिनट, हाँ यहाँ से आपको दिखा दूँ। देखिए करंट प्राइस बारह रुपये पे चल रहा है और इसका ये थोड़ी साइक्लिक कंपनी है, थोड़ी साइकिल में चलती है, तो एक बार में ऊपर जाएगी फिर उसके बाद नीचे आएगी। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि ये भी अपने सपोर्ट लेवल पे ट्रेड कर रहा है। बाई करने के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है। अब इससे अच्छा टाइम मैं आपको नहीं बता सकता बाई करने के लिए। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं अगर ये टेन रुपये ट्वेल्व रुपीज़ पे बाई करके अगर ये एटी रुपीज़ चला जाता है आपका दो या तीन साल में, तो भी आपको समझ लीजिए कि आठ सौ परसेंट का आपको रिटर्न मिल जाएगा। टेन रुपये पे बाई करके अगर ये एटी एटी रुपीज़ पे जाता है तो भी, ये देखिए 2010 के 2011 के आसपास में ये एटीन, ये फिफ्टी रुपीज़, फिफ्टी नहीं एटी रुपीज़ के आसपास में आई थी। उसके पहले ये कंपनी सेवेंटी रुपीज़ के आसपास में आ, आ चुकी है। तो हमें यहाँ से ये हमारा स्टॉक है जो कि मतलब ये कैपेबिलिटी रखता है, ये एबिलिटी रखता है कि ये ऊपर जाए। तो यहाँ से हम लोग को, हम लोग को यही तो ढूंढना है कि कौन से पॉइंट से हम लोग को कौन सा शेयर्स बाई करना है। तो इसमें इन, इन सारे शेयर्स में जो मैं आपको बता रहा हूँ, इन सारे शेयर्स में वो कैपेबिलिटी है जो कि आपको एट हंड्रेड परसेंट, टेन मतलब वन थाउजेंड परसेंट आपको रिटर्न बना के दे सके। और आगे चलता हूँ मैं, ये यहाँ पे आगे की कंपनी मैं आपको बताता हूँ, विस, विस्तार अमर लिमिटेड। देखिए ये कंपनीज मैंने आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा इसमें मेहनत किया है, बहुत ही ज़्यादा फाइंड किया है, तब जाके ये कंपनीज मिली है। यहाँ से मैं मैक्सिमम आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक इसका हाई बना है। उसके बाद मैं आता हूँ, इसका थोड़ा हम लोग प्राइस देख लेते हैं। देखिए प्राइस सेवेंटीन रुपीज़ पे है अभी और बुक वैल्यू इसका थर्टीन का है, आर ओ सी बहुत कम है, लेकिन फिर भी अगर ये सेवेंटीन रुपये से ट्वेंटी फाइव अगर अपने हाई को भी क्रॉस करता है, ट्वेंटी फाइव पे भी जाता है, तो आपको कम से कम यहाँ से सेवेंटी टू एटी परसेंट का आपको प्रॉफिट हो सकता है। ये भी वर्चुअली डेट फ्री है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट आप लोग इसका देखें तो सेल्स कैसे बढ़ते जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे ये सेल्स बढ़ रहा है two point six six, two point three seven, उसके बाद one point six six, one point eight eight, उसके बाद नाइन पे आ गया है। तो देखिए किसी भी आ, कोई भी आंधी आने से पहले की जो शांति होती है वो ये है, मतलब एकदम अभी एकदम शांत बैठा हुआ है ये शेयर, उसके बाद ये ऐसा बढ़ना स्टार्ट करेगा कि आपको खुद को विश्वास नहीं होगा कि ये कंपनी कहाँ से कहाँ बढ़ गई। तो इसके चलते आप अपने पोर्टफोलियो में इसको बाई करके रख सकते हैं, बहुत ही अच्छी कंपनी है।
तो इसका मैं सिर्फ इन सारे शेयर्स का नाम बता रहा हूँ आपको, और वैसे शेयर्स नहीं बता रहा हूँ जिनमें कि मतलब रोज़ के रोज़ सर्किट लगे, या तो अपर या तो लोअर सर्किट लगे। इन सारे स्टॉक में जो कि मैं बता रहा हूँ ये सारे स्टॉक बाई करने के लायक हैं और उनको आप बाई कर सकते हैं आराम से। तो उसके बाद मैं आता हूँ, देखिए यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ third wave, third wave financial. देखिए अभी फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास में इसका प्राइस चल रहा है और इसका मैक्सिमम अगर हम लोग चार्ट देखें तो देखिए अभी ये भी कंपनी अभी ये अपने सपोर्ट लेवल पे आके रुकी हुई है। तो ये अपने सपोर्ट लेवल पे अगर यहाँ से आप लोग बाई कर लेते हैं तो देखिए मैक्सिमम चार्ट तो इसका पंद्रह रुपये का प्राइस दिखा रहा है, लेकिन वन मंथ का अगर आप लोग देखें तो देखिए बारह से ये सिक्सटीन रुपीज़ पे कितने टाइम में गई है, सिर्फ यहाँ पे जून ट्वेंटी नाइन है और उसके बाद सात जुलाई, यहाँ से यहाँ तक जाने में इसको सिर्फ आ, इसको आ, कम से कम दस दिन का टाइम लगा है सिर्फ। तो दस दिन में ये कंपनी समझ लीजिए कि आपको ट्वेंटी थर्टी परसेंट का रिटर्न दे रही है। तो ऐसी ऐसी कंपनीज ढूंढना आपके लिए बहुत मुश्किल होता है, रिटेल इन्वेस्टर के लिए बहुत मुश्किल होता है। इसके लिए मैं आपको ये सारे शेयर्स बता रहा हूँ, तो आप लोग एक बार इसको देख लीजिए, समझ लीजिए, अगर आपको अच्छा लगे तो आप लोग इसमें बाई करके आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छी कंपनीज रहेगी जो मैंने बताया है आपको। फिर उसके बाद एक हम लोग देख लेते हैं और लास्ट है ये ओसवाल एग्रो मिल्स। हाँ, यहाँ से देख लीजिए इसका प्राइस, करेंट प्राइस चल रहा है टेन रुपये पे। देखिए यहाँ से करेंट प्राइस आप लोग टेन रुपीज़ का देख सकते हैं। इसका market cap one thirty nine crore का है, बुक वैल्यू इसका फिफ्टी सेवन रुपीज़ का है। और उसके बाद अगर इसका चार्ट मैं आपको दिखा दूँ तो हमारा ये नीचे रहा चार्ट, देखिए यहाँ से चार्ट मैक्स पे मैं आता हूँ तो देखिए ये कंपनी कम से कम ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे ये जा चुकी है पहले और टू थाउजेंड ये ट्वेल्व के आसपास में, और वहाँ से अभी ये कंपनी नीचे आई हुई है टेन रुपीज़ पे। तो अगर देखिए टेन रुपीज़ के आसपास में आया हुआ है और ये आप लोग बाई कर लेते हैं, हालांकि इसमें थोड़ा सर्किट लग सकता है, इसलिए मैंने बोला था कि एक दो कंपनी ऐसी रहेगी जिसमें थोड़ा सर्किट लगेगा कभी-कभी। तो अगर इसमें सर्किट लगता है तो आप लोग इसको उस टाइम बाई कर सकते हैं। अगर लोअर सर्किट लग रहा है तो आप लोग नौ बजे से लेके और नौ बज के फिफ्टीन मिनट तक जो प्री मार्केट होता है, प्री मार्केट सेशन होता है, आप लोग उसमें अपना बिड डाल सकते हैं और लोअर सर्किट में जहाँ के सेलर्स होते हैं आप लोग वहाँ पे बाई कर सकते हैं। तो आप लोग वहाँ पे बाई करके लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए इसको।
और 25 पे और 30 पे जाता है तो आप लोग इसको निकाल सकते हैं। और एक भी एक चीज़ यहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं कि ये कंपनी डेट फ्री हो चुकी है, यहाँ पे वर्चुअली डेट फ्री है, इसके पास डेट नहीं है। और investment, market value of investment इतना 142 करोड़ का इसमें इन्वेस्टमेंट है, is more than the capital market cap. देखिए मार्केट कैप से इसके इन्वेस्टमेंट का वैल्यू ज़्यादा है, तो आप लोग समझ सकते हैं कि ये कंपनी इंटरनली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी है और ये कंपनी बहुत ही जल्दी परफॉर्म करने वाली है। तो अगर आपको कुछ भी डाउट आता है और भी अगर शेयर्स आपको जानने हैं या फिर किसी भी शेयर्स पे आपको अगर व्यू चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं वहां से आपके लिए वीडियो बना दूंगा। और Intangers India के चैनल पे विज़िट करने के लिए थैंक यू। और आप लोग एक बार जाके अगर आपने विज़िट नहीं किया है तो आप लोग एक बार चैनल विज़िट कर लीजिए, वहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस बना के डाले हुए हैं, इम्प्लाइड वोलेटिलिटी ऑप्शंस और फिर इक्विटी, बहुत सारे शेयर्स के लिए व्यू भी बताए हुए हैं हुए हैं वहाँ पे। तो आप लोग वहाँ पे जाके विज़िट कर सकते हैं और आप वहाँ से देख सकते हैं। और जो भी डाउट रहेगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। थैंक यू दोस्तों।